गुट मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं डॉक्टर वी केमिश्रा फ्रॉम गेस्ट्र लेबर हॉस्पिटल स्वरुपनेगर कानपूर जहां तक आलमंड्स का सवाल है या बादाम का सवाल है यह बिल्कुल सूपर फूट की केटिगरी में माना जाता है लेकर बहुत सारे मिस्कंसेप्शन्स होते हैं आलमंड्स या बादाम के बारे में कि इसे हमें कैसा यूज करना चाहिए और किस प्रकार यूज करना चाहिए आज हम इनको साइन्टिफिकली देखने की कोशिश करेंगे जहां तक बादाम का सवाल है आलमंड्स का सवाल है यह सूपर फूट की केटिगरी में आते हैं यह सूपर फूट के केटिगरी में इसलिए आते हैं तक बाद बिल्कूर सही है कि जो आलमंडस का यूज है वो मल्टिपल हेल्थ बेनिफिट लेके चलता है बट इसके यूज के बारे में बहुत सारे misconceptions भी है जिसे हमें समझ दी की जरूरत है आपको जो daily में क्यों लेना चाहिए almonds क्यों आपको यूज करना चाहिए almonds daily जैसा मैंने कहा इसे powerhouse माना जाता है इसकी जो एक nutritional profile है वो बहुत rich है यह आपके health के लिए बहुत सारी benefits लेके चलती है number one आप देखे heart जहां तक heart के health का सवाल है जो almonds हैं यह वास्तों में आपका LDL cholesterol है या जो bad cholesterol है उसको नीचे करके चलते हैं अगर यह नीचे करके चलेंगे तो आपको ethereo sclerosis होने की जो संबाबना है वो कम होगी यह HDL को उपर करके चलते हैं अगर HDL उपर के तरफ रहेगा तो आपको heart की जो problem है उसके होने की संबाबना कम होगी तो अगर हम heart की health को देखें तो जो almonds है वो आपको help करते हैं now look at the diabetes बहुत सारी studies ने ऐसा बोला कि अगर आप regularly almonds consume करते हैं तो आपका 8V1 EC जो तीन महिने का एक average देता है आप blood sugar level बुर नीचे की तरफ रहता है ऐसे ही आपका जो blood sugar है उसके control में जो diabetes है उसमें help करता है अगर आप proper amount में जो almonds उनको consume करते हैं अगर आप weight को ध्यान से देखें जो body weight का सवाल है जब आप almonds consume करते हैं तो ये पेट के अंदर जो satiety का जो level है उसको उपर करके चलता है अगर satiety उपर की तरफ रहेगी तो आपका overall जो calorie का consumption है वो नीचे की तरफ रहेगा और अगर overall calorie का consumption नीचे की तरफ रहेगा तो आप body के weight को maintain करने में ज़्यादा सक्षम हो पाएंगे in comparison to those जिने satiety proper नहीं है तो इसलिए अगर हम देखें जो benefits of the almonds वो बहुत सारे हैं but these are the main three number one is the heart, second one is the diabetes, number three is the weight management, इसके लिए आपको almonds जरूर use करने चाहिए now सबसे पहला जो question हवेशा पूछा जाता है क्या almond को छील के हमें खाना चाहिए, बादाम को छील के यूज़ करना चाहिए या बादाम को with skin या covering के साथ यूज़ करना चाहिए scientifically जो बादाम है उसको आपको covering के साथ ही यूज़ करना चाहिए इसका जो छिलका है उसको जरूर यूज करना चाहिए ऐसा मना जाता है जो छिलका है बादाम का या आलमंड का is a rich source of polyphenols जो polyphenols है इनमें बहुत सारे micronutrients होते हैं इसके अलावा इससे very rich source of fiber तो जहां तक बादाम का सवाल है उसको छिलने के बजाए छिल के साहित ही इस्तिमाल करनी की ज़रूरत है that is scientific recommendation नो एक दूसरा question पूछा जाता है कि अगर हम बदाम को फ्रिज में रखते हैं तो क्या इसके जो nutrient जो value है वो कम हो जाती है ऐसा नहीं है अगर आप फ्रिज में रखते हैं तो इसके जो nutritional जो content है आप the elements की फ्रिज में रखने से उसमें कोई ऐसा फरक नहीं पड़ता है तो आप उसको आसानी से फ्रिज में रख सकते हैं there is no problem what about the roasted almonds क्या roast करने से इसकी जो nutrient value है वो गलबड हो जाती है scientifically हम देखें कि ये misconception है अगर आप roast करते हैं तो almond की जो nutritional value है उसमें कोई negative impact नहीं आता है roast करने से सिर्फ इसका जो water content है वो तो अलग होता है लेकिन जो otherwise जो nutritional content है वो गलबड नहीं होते हैं in fact जो nutrient जो content है या nutritional जो content है वो dense हो जाते हैं तो कोई भी इस तरह का negative impact roasting से नहीं आता है लेकिन ये बात सही है कि अगर आप बादाम roast करें उसके बाद उसके sugar की coating करें उसको में बहुत सारा oil यूज़ करें तो इसके calorie value उपर की तरफ जाएगी इस पर आपको ध्यान देने की जरुरत है otherwise plain आप जो roast बादाम यूज़ करते हैं उसका कोई negative impact नहीं है बादाम आपको ऐसे ही खाना चाहिए या आपको उसको भीगो के खाना चाहिए अगर हम ध्यान से देखें कि अगर आप बादाम से फर एक्जांपल ओवरनाइट भीगो के रखते हैं या छे घंटे भीगो के रखते हैं अगर आप जो soaked बादाम यूज़ करते हैं तो यह digestibility बढ़ाता है जहां तक nutritional value का सवाल है इसकी इसमें कोई फरकने पड़ता जो nutritional value of the raw बादाम या soaked बादाम is the same the only difference is कि आप अगर इसको soaked करके यूज़ करते हैं तो इसको digestibility है वो better हो जाती है बढ़ जाती है तो अगर digestibility is the issue तो इसको आप soak करके यूज़ करें नो बहुत लोग ऐसा पूछते हैं कि क्या almond butter यूज़ किया जा सकता है जरूर जो almond butter है उसको जरूर यूज़ किया जा सकता है इससे dense calorie content जहां तक nutritional value का सवाल है बादाम की जो almond butter है will have the same nutritional values ये आपका जो टेस्ट है उसको भी improve करेगा तो आप जो almond butter है उसको जरूर इस्तेमाल करें लेकिन इसमें dense nutritional content है तो इसलिए उसके जो amount है उसको हमेशा आपको watch करनी की ज़रूरत है at any point of time one tablespoonful से ज़्यादा आपको almond butter use नहीं करना चाहिए now जो almonds हैं क्या आप as sweets यूज़ कर सकते हैं हमारा जो देश है इसमें बहुत सारा use किया जाता है जो almond है almond की cookies आती है almond बहुत सारे sweets में यूज़ किया जाता है almond का जोना हलुआ बनता है कि आप बादाम का हलुआ खा रहे हैं देखिए जहां तक nutritional content का सवाल है उसमें कोई problem नहीं है इसमें बादाम है it'll have the same antioxidants it'll have the same proteins it'll have the same fiber content लेकिन अगर आपने बादाम का हलुआ बनाया तो it'll have lot of fats it'll have lot of sugar तो अगर आप देखें तो इसका जो calorie content है वो काफी उपर की तरफ जाता है तो अगर आपको diabetes है obesity है आपका BMI जादा है तो इस तरह का जो use है जो बादाम का या almond का it is not recommended because इसका जो calorie content है वो उपर की तरफ है और आपकी obesity को promote करेगा और diabetes को control को destabilize करेगा but as far as the nutritional value is concerned तो इसमें जितनी बादाम है उतनी nutritional की इसकी value है now what is the best way every way is the best way आपको बादाम खाने की जरूरत है but the only thing is कि आपको इस चीज को समझनी की जरूरत है कि ना day जो जो एक मुट्की बादाम की जरूरत है बहुत सारे बादाम खाने की जरूरत नहीं है आप उसको soak करके खाएं आप उसको रा खाएं आप उसको किसी भी दूसरे उसको यूज करके खाएं उससे कोई फरक ने पड़ता है आप आलमंड बटर जैसा है यूज करें तो ultimately जो आलमंड है वो आपकी बाडी में जाती है इन वो आपको बाकिस सब बेनिफिट्स देती है nutritional चाहे वो प्रोटीन हो चाहे antioxidants हो चाहे fiber हो जो आपको help करता है और बाड़ाम के यूज को समझने में अगर यह जो वीडियो है यह आपको help करता है तो इसको जरूर शेयर करें मैं Dr. V. Commissioner from Guest to Liver Hospital सौरूपनगर कानपूर Thank you very much